हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने graphic designing channel simplified tuts पर। मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर आशीष और पिछली वीडियो में हमने सीखा था कि हम आईडी कार्ड्स को किस तरीके से बनाते हैं, जहां पे हमने मल्टीपल आईडी कार्ड्स को फ़ोटोज़ के साथ में सीखा था कि हम एक बार में फ़ोटो भी लगा सकते हैं और उसमें हम जो भी उनका जो डेटा है वो भी फिलअप कर सकते हैं। तो उस वीडियो पे मेरे पास कुछ बच्चों के कमेंट आए कि सर हमने आईडी कार्ड तो जनरेट कर लिए हैं, लेकिन अब हम इसको प्रिंट निकालना है A4 size paper के ऊपर, तो सर हम वो कैसे निकालें, उसको हम सेटिंग कैसे करें। ठीक है, तो आज की भी इस वीडियो में हम यही सीखेंगे कि अगर हमने आईडी कार्ड जनरेट कर लिए हैं और अब हमें उसको प्रिंट निकालना है A4 size sheet के ऊपर या बड़ी शीट के ऊपर भी, तो वो हम एक बार में सेट कैसे करेंगे। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि मैंने यहाँ पे कुछ आईडी कार्ड्स यहाँ पे बनाए हुए थे, वो यहाँ पे रखे हुए हैं। ठीक है, तो टोटल मेरे पास में यहाँ पे नाइन आईडी कार्ड्स बने हुए हैं। तो मैं इनको यहाँ पे टेन भी कर सकता हूँ, तो इसमें से मैं एक की और कॉपी कर लेता हूँ सेम, और मैं यहाँ पे टेन कर लेता हूँ। ठीक है, आपके केस में ये टेन भी हो सकते हैं, टू भी हो सकते हैं, थ्री भी हो सकते हैं, फोर भी हो सकते हैं और हंड्रेड भी हो सकते हैं। ठीक है, मैंने सिर्फ और सिर्फ आपको समझाने के लिए यहाँ पे टेन आईडी कार्ड्स की डिज़ाइंस ली हुई हैं अलग अलग, ताकि मैं आपको सिर्फ बता सकूँ कि आखिर इनको आप सेट किस तरीके से करोगे। ठीक है, तो करना क्या आपको सबसे पहले आपको आ जाना है अपने फाइल मेनू पे और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा प्रिंट का। ठीक है, तो यहाँ पे आप प्रिंट पे क्लिक करोगे, तो जैसे ही आप प्रिंट पे क्लिक करोगे, ये देखिए आपके पास में यहाँ पे प्रिंट का डायलॉग बॉक्स ओपन होकर के आ जाएगा और वहाँ पे आपको जिस प्रिंटर से प्रिंट निकालना है आप उस प्रिंटर को चूज़ करोगे। ठीक है, तो देखिए मैं मुझे प्रिंट निकालना है इस प्रिंटर से, तो मैंने इसको चूज़ किया हुआ है। और उसके बाद में हमें सेट करना होगा कि हम इस प्रिंटर से किस साइज़ का पेपर निकालने वाले हैं। तो यहाँ से हमने पेपर साइज़ चूज़ कर लिया है A4। चूँकि मुझे A4 में ये सारे आईडी कार्ड्स प्रिंट करने हैं इसलिए मैंने A4 size paper लिया हुआ है। Then okay, then apply. ठीक है, और उसके बाद हम यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं। तो ये देखिए हमारे पास में यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू दिखा रहा है। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं वापस सेटिंग में जाता हूँ और मैं इसको लैंडस्केप ले लेता हूँ पेपर को अपने। ठीक है, तो यहाँ मैंने इसको लैंडस्केप ले लिया है। तो ये देखिए मेरे पास यहाँ पे एक सिंगल विजिटिंग कार्ड दिखा रहा है। तो मेरे पास अभी देखिए यहाँ पे पेज वन, पेज टू, पेज थ्री कुछ ऐसे आ रहा है, लेकिन हम ऐसे नहीं चाहते हैं। हम चाहते हैं कि ये जो आठ, नौ, दस पेज, जितने भी पेज, जितने भी हमारे विजिटिंग कार्ड इस पेज पे सेट हो सकें, चाहे वो दस हों, चाहे आठ हों, चाहे बारह हों, ये डिपेंड करता है हमारे पेपर साइज़ के ऊपर और हमारे आईडी कार्ड के साइज़ के ऊपर, ठीक है, कि हमारे जितने भी आईडी कार्ड इस पेज पे आ सकें वो ऑटोमेटिकली सेट हो जाएं। तो वो हम कैसे करेंगे, उसके लिए अब हमको आगे चलना है। हमको यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिलता है इम्पोजिशन लेआउट टूल का, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे तो देखिए आपको कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे एक प्रीव्यू दिखाई पड़ेगा। और आप यहाँ पे गौर कीजिए तो यहाँ पे आपको कुछ पेजेस के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आपको पेजेस किस तरीके से चाहिए वो आप यहाँ बता सकते हो। जैसे कि मैंने बताया कि मुझे पाँच पेज चाहिए हैं कुछ ऐसे, ठीक है, और नीचे की तरफ मुझे दो पेज और चाहिए। तो देखिए मेरे पास टोटल यहाँ पे दस पेज यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, वन टू थ्री फोर से लेकर के टोटल यहाँ पे टेन पेज तक की। मीन्स ये क्या करेगा, ये दस पेज के प्रिंट आउट हमको एक सिंगल पेज में सेट करके दे देगा। अगर हमें इसका प्रीव्यू भी देखना है तो उसके लिए सिंपली हम यहाँ पे आ जाएंगे अपने डॉक्यूमेंट प्रीव्यू के ऊपर और देख सकेंगे। ये देखिए हमको यहाँ पे उसने क्या किया, मेरे सारे आईडी कार्ड्स उसने मुझे एक सिंगल पेज पे सेट करके दे दिए हैं। अगर आपको यहाँ पे इसको कटिंग करने के लिए अगर आपको यहाँ पे कटिंग मार्क्स चाहिए या क्रॉप मार्क्स चाहिए तो वो भी आप इजीली लगा सकते हो। तो उसके लिए आपको सिंपली आना है यहाँ पे मार्क्स प्लेसमेंट टूल के ऊपर और यहाँ पे देखिए आपको मिल जाता है ऑप्शन प्रिंट क्रॉप मार्क्स का। आप सिंपली यहाँ पे क्लिक करोगे तो क्या होगा, देखिए उसने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे उसने क्रॉप मार्क्स भी लगा दिए हैं और अब आपको इसको कटिंग में भी काफ़ी आसानी मिल जाएगी। तो कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे पेजेस को सेट कर सकते हैं। अपने जो भी हमने आईडी कार्ड्स जनरेट किए हुए हैं उनको हम सिंगल पेज के ऊपर कुछ बना करके इस तरीके से प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये आज की वीडियो समझ में आई होगी और आपके लिए यूज़फुल भी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आई हो, कुछ नॉलेज मिली हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ऐसी ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए वो भी आप मुझे बता सकते हो। सिंपली आपको कमेंट सेक्शन पे जाना है और आपको अपना टॉपिक लिखना है, ठीक है। तो फिर से मिलते हैं अपनी एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। Till then good bye.